Hello and welcome to sports तक तस्वीर आप देख रहे होगे विराट कोहली की आज की तारीख उनके लिए बहुत ही जादा खास होने वाली है एक elite club में विराट कोहली की entry होने वाली है एक ऐसा club जिसमें सिर्फ वो खिलाडी शामिल है जिन्होंने अपने अंतराष्ट्य करियर में 500 या उससे जादा मुकाबले खेले हैं ये आकड़ा अपने आप में खास इसलिए हो जाता है क्योंकि इस आकड़े को पाने के लिए आपके करियर में एक चीज जो बहुत जरूरी है वो है consistency और विराट कोली कहीं ने कहीं इस decade के सबसे बड़े खिलाडी हैं सबसे बड़े बल्लेबाद हैं अगर आप across वर्मैट देखें इसमें कोई भी सवाल नहीं है और ये वही विराट कोली हैं जिन्होंने जब वो शायद कहते हैं कि अपनी यात्रा पर चले चले ही थे वो नए नए इंतराश्टे क्रिकेट में आये ही थे वो मुझसे बहुत ज़ादा टैलेंटिड भी रहे हैं और मुझसे ज़ादा बहुत टैलेंटिड भी हैं लेकिन हाड़ वर्क और डेडिकेशन जो है वो अपने आपको अलग करकर दिखाता है जो कि विराट कोली के केस में हुआ है और उन्होंने एक चीज़ पर हमेशा पाकिस्तान का T20 World Cup में मुकाबला Melbourne वहाँ पर विराट कोली का वो सेल्फ बिलीफ ही था जो एक impossible से सिनेरियो को complete करके दिखाता है और विराट कोली वहाँ पर वो मैच जितवाते हैं टीम इंडिया को वो जबर्दस दो शक्के हारिस रॉफ की गेंदों पर ये विराट कोली कहीं न कहीं आप देखिए सचिन टेंडूल कर के बाद जो उनके रेकॉर्ड से अगर किसी खिलाडी के लिए उनके लिए बात हुई भी जो कि शायद वाकई में अभी भी जो हम कहरें कि विराट कोली थोड़ा सा पिछड़ गिये हैं लेकिन जो बात रही भी कि क्या वो शत जिन जिन खिलाड़ों ने 500 मुकाबले खेले हैं जो बड़े बड़े नाम रहे हैं उस वक्त पर उनके आंकड़े भी उतने शांदार नहीं थे जो विराट कोली के थे इन पर आपको जो है पूरी डिटेले बताएंगे लेकिन सबसे पहले as of now जब विराट कोली 499 मुकाबल हैं वो है टेस्ट में उनका एवरेज 48.89 जो एक वक्त पर 50 के पार होता था और उस वक्त पर विराट कोली हम बार बारी बात करते थे हैं कि इकलौता अगर कोई खिलाड़ी है 50 प्लस एवरेज तीनों फॉर्मैट्स में तो विराट कोली है हाँ पर आप देख सकते हैं अब और टाइम ओडिया 11 बनाएंगे तो अगर उसमें विराट कोली नहीं है तो वो कहीं से भी और टाइम ओडिया 11 नहीं हो सकती टीट्वंटी में बावजूद इसके की विराट कोली ने बहुत बहतर किया है अभी वो एक तरीके से स्कीम आफ तिंक्स में नहीं है लेकिन यह आप देखें कंसिस्टेंसी आप देखें 2020 जैसे फॉर्माट में 52 का एवरेज मेंटेन करना अपने आप में उनकी काम्याबी को बताता है टेस्ट जो आप देख रहें जहां पर उनका 500 मुकाबला होगा वो टेस्ट फॉर्माट रहेगा वेस्ट इंडीस से उनके करियर के श सारे सितारे लगें उनमें एक सितार और होगा कि जो 500 मुकाबला था विराट कोली उसको जो है और ज्यादा यादगार मनाते हैं शतकों की अगर आप बात करें तो देखिया 28 टेस्ट टेस्ट क्रिकेट में है चेहां पर जो हम बात करते हैं कि स्टशीन टेनल कर रेकॉर्ड और वहाँ पर तो बिल्कुल पॉसिबल है वो टूटते वे दिखना और T20 में एक शतक उनका जो लेटेस्ट जहां से एक तरीके से विराट कोली जो उनकी फॉर्म फॉर्म फॉर्माइट में आया और उसके बाद दुबारा विराट कोली की गाड़ी जो हम कहने एक तरीके से पट्री पर वापस आए अधर्वाइस रन नहीं आ रहे तो यह है विराट कोली के जो आंकड़े आज वाफ आपको बताते हैं बड़ी जबर्दस पर्फॉर्मेंस रही है बड़ी जबर्दस कंसिस्सेंसी रही है और 500 मुकाबले खेलने पर बाकी खिलाडियों का क्या सबसे जादा आगे रहे तो यहां पर आप देख सकते हैं रिकी पॉंटिंग सबसे जादा आगे रहे तो यहां पर आप देख सकते हैं रिकी पॉंटिंग के रन सबसे जादा हैं 25,035 रन सबसे जादा आगे रहें 75 शतक सबसे जादा आगे रहें 75 शतक सबसे जादा आगे कि अल्रेडी 499 मुकाबलों में 75 शतक हैं जो सचिन के बराबर है जैक केलिस के अगर आप एवरिज देखेंगे औस तो सबसे बहतर है और इन सबसे भी बढ़िया विराट कोली का एवरिज है ये भी आपको आगे बताएंगे जैक केलिस का देखें 50.28 तो राहूल ड्रेविट जो मैं करते हैं कि भारत की तरफ से एक एलीट कलब अब ओविस ये बाकी तो खिलाडी हैं लेकिन भारत की तरफ से आप देखेंगे तो इस रिस में फीचर करते हैं सचिन टेंडूल कर राहूल ड्रेविट और MS धोनी जिनका 45.1-1 का ओसत था लोगर डाउन दॉर्डर पी वल्ले बाजी करिया इसलिए रंस भी थोड़े से कम है बट एवरेज शांदार है उस लिहास से और यह अलग-अलग खिलाड़ों के आप आंकड़े देख सकते हैं किस तरीके से रहे हैं तो यह बाकी के जो खिलाड़ी 500 मुकाबले में किस तरीके से उनकी अप परफॉर्मस हे अब आपको बताते हैं क्यों विराट कोहली इस लिस्ट में जब खाने के साथ आंटर कर रहे होंगे सबसे शान दार परफॉमेंस के साथ एंटर कर रहे होंगे तो विराट कोले के आपको लिए आपको दिखाते हैं कि और अगर शतकों की बात करें तो शतक हैं 75 शतक जो की सचिन टेनलकर के भी 75 ही शतक थे तो आप देख सकते हैं वो जो पूरी की पूरी लिस्त है उसमें एक से एक बड़ा नाम आपको दिखा लेकिन उन सबसे बहतर नाम यहां पर बहतर जो आंकड़े हैं वो हैं विराट कोली हैं WTC का जरूर उनको एक मलाग रहेगा कि WTC फाइनल तो वो इस साइकल में एक उपर्शुनिटी उनके पास जरूर रहेगी साथ साथ जो हम बात कर रहे हैं कि अलग फॉर्मैट में T20 फॉर्मैट में क्या हो T20 वर्ल्ड कप की ट्रोफी उस पर देखना हुगा क्योंकि as of now जो हमने देखा है कि उस तरीके से scheme of things में ऐसा नहीं है कि विराट कोली की परफॉर्मैंसिज नहीं है बट सोच शायद बदली है जहां पर आप योवा खिलाडियों को पहले देख रहे हैं बट विराट कोली एक आपके पास बिल्कुल रेडी एक option है जहां पर आपको लगे कि ये एंक्सेज उस तरीके से perform नहीं कर रहे हैं तो विराट कोली पर आप पूरे तरीके से भरोसा जता सकते हैं क्योंकि ये भरोसा विराट कोली ने over a period of time कम आया है जिस तरीके से उनकी performances रही है तो ये विराट कोली के लिए आज का दिन क्यों खास होने वाला है वेस्ट आज साथ आप लोगों के लिए एक special है जो आज से तक्रीबन दो-तिन साल पहले मैंने किया था विराट कोली की तब तक की journey वो थी कोहली से किंग कोहली तक जो मैंने शुरुआत में आपको बताए कि कैसे विराट कोली ने का था कि मैं एक ordinary सा career नहीं चाहता जहां बस लोग बात करें कि हाँ एक खिलाडी आया वो इंडिया खिला वो चला चला गया विराट कोली में ऐसा बिल्कुल नहीं होने दिया तो उनकी पूरी कहानी आप जो है वो डॉक्यूमेंटरी देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल देंगे साथ-साथ यहां भी कह जरूर करें शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ और स्पूर्स तक को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें अभी के लिए आपसे अजाज़त लेते हैं